दो अक्टूमबर को मौझूदा चीफ जस्टिस ओप इंडिया दीपक मिस्रा रिटायर हो रहे हैं टीन अक्टूमबर को रंजन गोगोई भारत के मुखे नैदिस पद की सपत लेंगे सत्रा नौमबर दो जार उन्नीस को उन्हें रिटायर होना है यह पहला मोका है जब नौर्थ इस्ट से तालुक रखने वाला कोई सक्स चीफ जस्टिस ओप इंडिया बन रहा है आए जानते हैं इनके जीवन के बारे में कुछ ऐसे तत्थे जो आपने कभी सुने नहीं होंगे कभी पढ़े नहीं होंगे और यह तत्ते सारे वो तत्ते हैं जो एक्जाम्स में भी आ सकते हैं और समाने जानकारे के लिए भी काफी जादा महत्वर रखता है रंजन गोई की बारवी तक की पढ़ाय ड्रिबुगड में हुई थी ड्रिबुगड गोईर्टी में पढ़ता है फिर गेजवेशन के लिए वो दिल्ली चले गए वहां सेंट स्टीपन कोलेज से हिस्ट्री ओनर्स में बीए किया फिर दिल्ली इंवर्सिटी से कानून की पढ़ाय की पढ़ाय खत्म करके वापस गोईर्टी लोड गए सन 1978 में गोईर्टी बार असोसियन में सामिल हुए यही पर वकालत करते रहे फिर फरवरी 2001 में उन्हें गोईर्टी हाई कोट में पर्मानेंट जज न्युक्ती मिल गई इसके बाद फरवरी 2011 में पंजाब और हर्याना हाई कोट में चीफ जश्टिस बना दिये गए अप्रेल 2012 में सुप्रीम कोट के जज मनें और अब अक्टुमबर 2018 में चीफ जश्टिस ओप इंडिया वो बन जाएंगे वो सुप्रीम कोट के उन 11 जजों में से हैं इन्होंने अपनी संपत्ति की जानकारी सारवजे ने की है उनके पास एक भी कार नहीं है असम के काम रूप में एक गर है उनके पास जो पहले उनकी मा का था उनकी मा का गर अब उनके नाम पे आ गया है माने उन्हें दे दिया है उनके बारे में लोग कहते हैं कि वो मीठा बोलते हैं मगर कोर्ट के अंदर जस्टिस रंजे गोगई बड़े सक्त नजराते हैं बड़े सक्त माने जाते हैं इनके बड़े पेसले के अगर बात की जाए तो जज का केरियर उनके पेसलों से तोला जाता है रंजन गोगई अभी रिटायर नहीं हुए है चीफ जस्टिस ओप इंडिया के कुर्सी पर भी नहीं बेटे हैं फिर भी उनके नाम कहीं सारे लेंडमार्क कैसेज हैं जिनको जानना जरूरी है पूछे जा सकते हैं असम में हो रहे नेशनल लेजिस्टर ओप सिटिजन्स एन आर्सी के साथ रंजय गोगई का नाम जुड़ा है 2013 में सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक याचिका दाखिल की गई थी इसकी सुनवाई का जिम्मा रंजन गोगई और जस्टिस रोहिटन नरीमन को मिला था इसके बाद सुप्रीम कोर्ट की देख रेग में एन आर्सी का काम आगे बढ़ रहा था इसका पहला ड्राप्ट अब आ चुका है वर्तमान में आपने देखा होगा एन आर्सी जैसे ही आई थी सरकारे अपनी योजनाओं को चुनावी फाइदे के लिए खूब बुनाती है पोस्टर होल्डिंग्स योजनाओं का नाम होगा साथ में पार्टी के नेताओं की तस्वीर लगेगी 2015 में सुप्रीम कोट ने ये कहा था कि सरकार के फंड से जो विग्यापन तेयार किया जाएगा उसमें बस राष्टपती और प्रदान मंत्री की ही तस्वीरों का इस्तमाल हो सकेगा जिस बेंच ने ये ओडर दिया था उसमें जस्टिस गोगोई और जस्टिस पीसी घोस भी थे तो ये जो एक भूमी का निभाई थी इस कानून को बनाने में एक प्रकार का फैचला देने में क्योंकि सरकारें जो होती है कोई भी चुनाओ आए कुछ भी तरीके से सरकार का जनता का जो पैसा होता है उसका यूज करके अपने फोटो अगबारों में छपवाती एक्सर आपने देखा होगा तो वहाँ पी ये लिखा गया थे या तो प्रदान मंत्री या मुख्य मंत्री या राष्ट पती के लवा किसी और अन्ने विक्ति का फोटो अगबार में नहीं सपेगा सरकारी विग्यापन के रूप में मार्च 2015 में जस्टिस गोगोई और जस्टिस नरीमन की बेंच ने पेसला दिया था कि जाट समुदाई को पिछडा स्टेटस नहीं दिया जा सकता जाट समुदाई का बहुत बड़ा अंदोलन हुआ था आपने देखा होगा 2015 में भी हुआ था उससे पहले कहीं सालों से चलाई आ रहा है आरक्षन के लिए UPA सरकार ने 2014 के लोकसभा चुनाओं से पहले कुछ राजियों में जाटों को बेकवर्ड स्टेटस दे दिया था गोगोई और नरीमन की बेंच ने कहा कि जाट बस सोगेचित पिछड़े हैं यानि कि जो सोगोषना कर रखे उन्होंने अपने आपको मान रखा है कि वो पिछड़े हैं लेकिन इन जजज साब के नुसार वो पिछड़े नहीं थे और उनका इस्टेटस वापिस उन्हें ल किसी इंसान को इस तरह का समन मिला हो शॉम्मया मडर केस में सुप्रीम कोट के पेसले पर काटजू ने पेस्बूक पर कूब भला बुरा लिखा सुप्रीम कोट की तरफ से उनको ये कहा गया कि वो अदालत में आया और कोट के पेसले पर सब के सामने बहस करें बताएं किसम क्या खामी ये कार्जू सुप्रीम कोर्ट में हाजिर हुए जस्टिस गगोई ने कार्जू की कुछ फेस्बुक पोस्ट की फोटो को पी निकलवाई हुई थी उसके पास कुछ इससे अंडरलाइन करके उन्होंने अटवनी जनरल मुकुल रहतोगी को थमाया और कहा जरा पड़िये कार्जू चिड गए और बोले मुझे धमकाई ये मत गोगोई बोले हमें उकसाई ये मत वरना कहीं हमें आपके बाकी पेस्बुक पोस्ट भी ना पढ़ने पड़े बाकी पेस्बुक पोस्टों का भी संग्यान ना लेना पड़े जनवली 2018 में सुप्रीम कोट के चार जज़ो ने एक प्रेस कॉंपरेंस करी और कहा कि चीप जश्टिर दीपक मिस्टरा के तो तरीकों से एतराज है उन्हें किसी केस की सुनवाई के दोरान किस केस के लिए बेंच बिठानी है कौन से केस को बेंच सोपनी है जैसी अहम चीजों के रिगार्डिंग वो प्रेस कॉंपरेंस थी जिस तरह से दीपक मिस्टरा तई कर रहे थे उनमें ताना साई का अंदाज है इस प्रकार का आरोप लगाया गया था इन चारों जजों में से एक जज़ ज़स्टिस रंजन गोगोई भी थे प्रेस कॉंपरेंस के आखरी में उबले हम यहां देश का कर्ज चुकाने आए हैं आगे अगर मैं बात करतें उनके कारेकाल का एक बहुत बढ़िया किस्सा ये भी रहा किसी ने सुप्रिम कोर्ट में एक याचिका डाली थी फिर जब उसको सुनवाई का टाइम आया तो उसे वापस ले लिया गया ज़स्टिस गोगोई ने उसके उपर पांच लाग का जुर्माना लगाया उनका कहना था कि याचिका करता ने कोर्ट का कीमती वक्त बरबाद किया है उसकी याचिका की वज़े से जज को आट सो पन्नो को पढ़ना पड़ा और इतनी मेहनत और इतना वक्त किसी और जरूरी केस को सुनने में खर्च हो सकता था जुर्माना लगाने वाला ये साइट सुप्रीम कोर्ट में पहला ऐसा केस था 2017 में गोवा आटी में आयोजित एक प्रोग्राम में बोलते उन्होंने ऐसा कुछ भी कहा था पेंडिंग पड़े केसों के अमबार ने भारत की नियाईक प्रक्रिया को जकड़ा हुआ है इसकी वज़े से दुनिया में हमारी छवी खराब हो रही है रंजन गोगोई बतोर जज़ अपने सुरुवाती दिनों से ही अदालत के वक्त बचाने के पक्स में रहे हैं पेंडिंग मामलों को सुदार करने की बाद चल रही है ये सुदार सिस्टम के अंदर से होना होगा रंजन गोगोई तो फिर रिफॉम से बढ़कर क्रांती की बात करते हैं उनसे उम्मीद तो होगी ही अब देखते हैं इन्जस्टिस का कारेकाल किस प्रकार का अभी तक का रहा वो हमने सब जाना आगे इनका कारेकाल अच्छा रहे इसकी हम सुबकामना इनको देते हैं और यही उम्मीद करते हैं कि नियाई प्रिक्रिया जो भारत की है जिस पे अभी भी एक लाश्ट व्यक्ति का विश्वास है वो इस्वास बना रहे क्योंकि पिछले कुछ दिनों में ऐसी घटनाए सामने आई है जिससे नियाई पालिका पे सवाल खड़े हुए है और आजकल मीडिया में बेटे हुए कुछ नेता लोग या कुछ प्रवक्ता लोग कभी भी किसी भी सुप्रीम कोर्ट के पेसले के बारे में कुछ भी बोल देते हैं जो सरा सर गलत है या कई बार ऐसा भी होता है सुप्रीम कोर्ट कोई अलग कानून बनाता है संसद में उस कानून की धजिया उड़ा कर उस कानून को बदल दिया जाता है मैं बात किस कानूं की कर रहा हूँ आप तक पहुँच रही होगी मैरा कहना सिर्फ इतना है कि न्याईक प्रक्रिया सविधान का एक महत्तोपूर्ण अंग है जब बाबासाम भीमराव उम्बेट करने सविधान का निर्मान किया होगा तो नियाईक प्रिक्रिया को इस प्रकार से बनाया है कि आप सभी के लिए जो लाष्ट वेक्ती है इस देश का उसको नियाई मिल सके और उसी के नुसारे पूरा देश चलता है तो हमें इस विश्वास होता है कि हाँ ये चीज है जो इंडिपेंडेंट है लेकिन आज कल कुछ एक ऐसी चीज ये घटनाए घटित हो रही जिससे इसका विश्वास कम होता जा रहा है हम यही उम्मीद करते हैं नए चीज़श्टिस साब के आने के बाद कुछन कुछ और परिवर्तन होगा कुछ विश्वास और बढ़ेगा जनता का नियाइक सोच में नियाइक जो कारेले होते हैं नियाइक जो फैसले होते हैं उनके अंदर फिलाल के लिए धन्यवाद बनरी है डिस गुरुजी के साथ थैंक्यू जहिन जेवारत ये वीडियो लेक्चर या ऐसे कुछ भी कहें आग बायगुराफी कहें कुछ भी कहें अगर आपको अच्छा लगा हो तो इसे सेर करिए लाइक करिए सब्सक्राइब करने के मैं कभी नहीं बोलता आज भी नहीं बोलूगा धन्यवाद जहिन जेवारत थैंक्यू साथी साथ आपको करन्ट अफेर और रुजना के इतियास की जानकारी मिलती रहती है और भारत में निकलने वाली कोई सी भी वेकेंसी हो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको दी जाती है एक बार आप dsgruji.com को विजिट जरू करें